प्रम्पूज्य बहिंश्री चम्पाभ्णाए ना है पेन की जीवन जर्मर और मंगल दिंचर्या आया नमो नमा ओम नमो अरिहन ताणन् नमो उसित्धाणन् नमो आयरियान् नमो अचायान् नमो लो एसो सावुणं एसो पंच नमो कारों सोवप्पाव पनासनों मंगलाडंच सावेसिम् पढमं हवाई मंगलंब मंगलं भगवान वीरों मंगलं गोत्तमोगणी मंगलं कुंड कुंदार्यों जैन धर्मोस तो मंगलं जम्बू द्वीप में समागत भरत क्षेत्र के मध्य में यह है भारत देश अर्थात संतों और साधकों तथा आराधकों के भूमी इस भव्व भूमी पर गुजरात राज में तीर्थ धाम शत्रुंजय की चाया में आया हुआ यह है स्वर्णपुरी धाम स्वर्णपुरी वरतमान में दुनिया के नक्षे में रतनाक्षरों से अंकित है क्योंकि यह है परमपुजय अध्यात्म मूर्ती सद्गुरुदेव श्री कांजी स्वामी और उनके अनन्य भक्त भगवती माता बहिंचरी चंपाबेन की पवित्र साधना भूमी धर्म दुरंदरों की मंगल आराधना से धन्य इस धरा का कण-कण पवित्र है पूज्य गुरुदेव की वानी की गर्जना से गाजता बोलता तीर्थों में उत्तम तीर्थ स्वननपुरी अर्थात सोनगड जाथ अर्म अनुद्ही परमात्मा है है वित्राथ स्वगन देवनी द्वनी मा स्रिलोकना परमात्मा स्वार इंदरनी उपस्तितेना समोशनमा लाखो क्लो देवनी हाजरी मा बहगवानी मानी मा तू परमात्मा जो एम नकी कर, तू परमात्मा जो एम नकी कर, ओ, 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 बगमान पंते में परमात्मा जो हिटनों तू नकी करवाजो, ये परमात्मा में जे नकी ताहरे तकर क्या रहे तू परमात्मा जो एम बहुत ताहरे ताहरे तू परमात्मा जो एम अध्यात्म मूर्ति परम उपकारी पूज्य गुरुदेविश्री कान जी स्वामी तथा परम उपकारी पूज्य चम्पा बेन के चरण कमल में अरपन ना दे जागे आत्माती नरना अपार मुपक्ती गामी जिवनों तू साचो सरदार ओ कान गुरु तुझ चरण कमल मां वंदन वारंवां आज से लगभग सौ वर्ष पहले की बात है सौराष्ट्र में एक छोटा सा रमनिय गाउं है नाम है वडवान पुराण में यह गाउं वर्धमान पुरी रूप से प्रसिद्धी प्राप्त था क्योंकि भगवान महावीर इस भूमी पर विचरे थे इस पवित्र भूमी के पीपल वाले घर में एक सरल प्रमानिक धर्मिष्ट सद्ग्रिहस्त जेठा भाई और उनकी तेजस्वी बुद्धिशाली धर्म प्रिय पत्नी तेजबा रहते थे विक्रम समवत 1970 भाद्रपद कृष्ण दूज शुक्रवार का दिन अनोखा ही उदित हुआ था कई दिनों से भीशन गर्मी भैलाता हुआ सूर्य आज अपेक्षाकृत सौम्य और शान्त लगता था बर्शा की बदलिया आज शीतलता भैला रही थी वातावरन प्रसन और अहलादक था जमीन पर चहुं और हरी चादर बिची हुई थी और इस मंगल दिन भव्य जीवों को दिव्य चक्ष प्रदान करने माता तेजबा की रत्न कूक से महा विदेही देव कुमार बहिंचरी चम्पा बेन ने इस परम पवित्र धरा पर कदम रखा था साधे तीन बर्ष की लगुवय में पूज चम्पा बेन ने बाता की शीतल छाया गमाई उनके शैशवकाल उनकी बहिं समरत बेन के यहां कराची में व्यतीत हुआ पूज चम्पा बेन बालपन से ही स्वभाव से सौम्य, सौजन्य शील, वैरागी और मिष्ट भाशी थी वे बहुत थोड़ा बोलती परन्तु बहुत मधुर बोलती उनकी मीठी मधुरवाणी के कारण वे पडोसियों में सब को प्रिय थी सब उनकी प्रियवाणी सुनने को उत्सुक रहते थे बहिंश्री को बालपन से ही सदगुणी व्यक्तियों के प्रती अपार प्रेम था सतियों का बहुत आकरशन था शाला में प्रथम नंबर से उत्तीर्ण होने पर उन्हें सती मंदल नामक पुस्तक इनाम में प्राप्त हुआ था उसमें से सतियों के चरित्र पढ़ती थी और उनके संबंधी रास गर्वा चौगान में गवाती थी साथ वर्ष की छोटी उम्र से पूर्व जम के संसकारों के फल स्वरूप पूज्य चम्पाबेन को भिन्नता के विचार आते थे चक्की में दलते हों तब चक्की के दो पढ़ भिन भिन है कपड़े धोते हों तब डंडा, साबुन, मैल इत्यादी कपड़े से भिन्न है कच्रा निकालती हों तब जाडू अलग, कच्रा अलग और हात अलग है इस प्रकार पदार्थों के भिन्नपने के विचारों में वे मग्न रहती थी शरीर और आत्मा भिन्न है, ऐसे तत्व ज्यान का प्राधान्य शुरू हो गया था इस ज्यान की जिग्यासा उन्हें धार्मिक अभ्यास की ओर प्रेरित करती थी लगुवय से ही मकान की बहिनों के साथ प्रतिक्रमन करती थी सामायक, प्रतिक्रमन, भक्तामर, कल्यान मंदर आदिस्तोत्र उन्होंने कंठस्त किये थे उनका चित वैराग्य से बहुत भीगा हुआ था लगुवय से ही दीक्षा लेने की उग्र भावना थी अपनी यह भावना उन्होंने उनकी सखी के समक्ष व्यक्त की और सखी द्वारा यह बात बाहर आई चमपा बेन को उलाहना मिला, नरम प्रक्रती के कारण बोल नहीं सकी तीवर भावना साकार नहीं हो सकी परन्तु यह तो त्यागी जीव, इन्हें संसार की माया तो जाल जैसी लगती थी कराची की इमारत में पानी भरने का सामोहिक नल था वे पानी भरने जाए तब घड़ा लेकर शांत चित से एक और खड़ी रहें पानी भी न भरें तब दूसरी बहने कहतीं कि हरे चमपा, खड़ी क्या है पानी भरने का तेरा नमबर तो कभी का आ गया तब बहिंश्री धीमी आवाज में बोलतीं कि सब भर लेंगे, पस्चात भर लूँगी तब दूसरी बहिने कहतीं कि इस चमपा को पहले पानी भर लेने दो दुन्यवी संदर्भू में कैसी अलिप्त थी। सत्संग की भावना उनके हुरदय में निरंतर व्रिद्धिगत होती गई। जैसे जैसे वर्ष व्यतीत होते गए, वैसे वैसे बहिंश्री को यह देश अर्थात कराची छोड़ कर संतों की भूमी ऐसे स्वदेश में जाने की इच्छा प्रबल होती गई। अहियां अमारू कोई नथी आमें आभी जग्रा पर देश। सत्संग अहियां कोई नथी हवें जाओं छे स्वदेश। अमारे जाओं छे स्वदेश। निज स्वरुप मां धर्वु अमारे तल साट उपड़ो है। त्वराथी मूल वतन मां जाओं साभ र्याचे स्वदेश। अमने साभ र्याचे स्वदेश। अमने साभ र्याचे स्वदेश। संत समागम की जूरणा अस्वय हो गई थी। इसलिए कहीं रुचता ही नहीं था। और उन्हें सतत ऐसा लगता था कि यह अमूल्य मनुष्य भव बीता जा रहा है। आत्मा का कुछ होता नहीं। एक दिन बहिंचरी चमपाबेन रोटी बना रही थी। तभी अचानक उन्होंने द्रण निश्चय किया। और अकेले कराची से ट्रेन में वड़वान जाने के लिए निकल पड़ी। शांत और नरम प्रकृति वाली बहिंचरी चमपाबेन ऐसा साहस किस प्रकार कर सकी। उसका आश्चर्य उन्हे स्वयम को तथा सबको हुआ। आत्म ज्यान की प्रबल प्रेरणा से यह साहस हो गया। वड़वान आकर इस अमूल्य मनुष्य जीवन में मोक्ष के लिए पुरुशार्थ प्रगट करके भवब्रमन मिटाना था। इसलिए तत्तों की स्पष्चता के लिए वैराग्य और उप्षम द्रड़ो ऐसे शास्त्र पढ़ते, उनका विचार मन्थन दिन रात चला करता। बारम बार मौन लेती, ध्यान करती, त्याग का अंगीकार करती, कुटुम्बियों के साथ भी अल्प ही बोलती और श्रीमद राजजंद्र जी जैसे कहते हैं कि एकांत में ही संसार का ख्षय होने बाला है, उसका सौवा भाग भी कुटुम्ब रूपी काजल कोठरी में रह राजजचंद्र आदिगरंथों का वांचन और चर्चा करती, पूरा दिन घर के कामकाज के समय भी वे ही विचार चला करते, तत्व संबंधी विचारों का घोटन हो, इस हे तु तात्विक निबंध लिखती, जैन धर्म के सिध्धान्त सत्य ही है, ऐसा वे सहज रूप से स स्विकार करती, जैसे जैसे सद्बोध की विचारना बढ़ती गई, वैसे वैसे सद्गुरु के दर्शन समागम की छटपटाहट जागरित हो गई, उनकी भावना नुसार पूज गुरुदेव श्री के पावनकारी दर्शन तथा मंगल व्याख्यान श्रवन का सर्वप्र मंगलकारी योग विक्रम समवत 1985 में वड़वान में प्राप्त हुआ, पूज गुरुदेव श्री के तत्व ज्यान से भरपूर पुरुशार्थ प्रेरक प्रवचन सुनती और लीपिबद्ध करती, इस प्रकार मोक्ष मार्ग की विधी उनके हाथ में आ गई, शरीर वानी मन विकल्प से आत्मा भिन्न है, स्वान भूति हो तब आनंद सागर उचलता है, ऐसे गुरुदेव के उपकारी वचन सुनकर समकित प्राप्त के लिए पुरुशार्थ जागरित हुआ, उनकी देह में उप्शमरस का ढाला ढल गया गुरुजी ए करो उपकार राखी नहीं खामी रे, आपा मर पर करुणा अतिवर सामी रे बहिंश्री ने साधना की शुरुवात वड़मान में की और पूर्णता वांका नेर में हुई, वे वांका नेर में उनके बड़े भाई ब्रजलाल भाई के यहां रहती थी आत्मा की साधना के लिए रूम में, बरामदे में और रसोई घर में बैठ कर पुरुशार्थ करती थी अंतर में विरह वेदना होने पर बारंबार गाती थी दूरकां प्रभुद्धोड तूमारे रमतरम वीनति आनयन बंधन तोड तूमारे रमतरम वीनति नति सहनतै शकती प्रभुतारा विरनी वेदना ये देवरुजदर रडन वीना मारे रमतरम वीनति ओयर रमत घड़ी वे घड़ी नहीं वर्षके नहीं मासनि आतो युगंतर वखी गया मारे रमतरम वीनति आनयन बंधन तोड तूमारे रमतरम वीनति आहाहा आज का मंगलकारी दिन आया विक्रम समवत 1989 चैत्र कृष्ण दशमी के पावन दिन मात्र 19 वर्ष की छोटी उम्र में वाका नेर में उग्र पुरुशार्थ करके निर्विकल्प सम्यक दर्शन प्राप्त किया इस जीव को परिब्रमन का किनारा आ गया अंतर में अनन्त काल से नहीं अनुभव से हुई ऐसी शाश्वत शांति का अनुभव हुआ वाका नेर आनन्द का दिन 1989 चैत्र कृष्ण दसवी को सोमबार दोपहर सामयक में निज स्वरूप का अनुभव हुआ अनन्त काल से नहीं समझा हुआ स्वरूप समझ में आया आनन्द सागर उचल रहा था वह स्वरूप आश्चर्यकारी और अद्भुद है परम उपकारी परम प्रतापी सद्गुरुदेव को नमस्कार आज मंगल मंदीर द्वार कूला, मंगल द्वार कूला रे स्वानु भूतीना स्वाज आज चाख्या, मंगल द्वार कूला रे है योगनी सवर्शे उल्लसी आत्मलगन दिन रात, वात गमे नहीं विश्वनी प्रभु पामेज होय नीरात रे, मंगल द्वार कूला रे आज मंगल मंदीर द्वार कूला, मंगल द्वार कूला रे परम उपकारी गुरुदेव के परम प्रताप से सम्यक दर्शन प्राप्थ हुआ इसलिए पूज गुरुदेव के दर्शन करने की भावना बहिंचरी को जागरित हुई यह बात गुरुदेव को विदित कराने के लिए बहिंच्री पुरशुत्तम भाई के साथ राजगोट गई उन्होंने अत्यंत भाव से पूज गुरुदेव के दर्शन किये और विनेपूर्वक नम्रता से विदित कराया कि आपके प्रताप से मुझे आत्म साक्षातकार हुआ है पूज गुरुदेव ने पूछा कि बहिंच्री आत्म साक्षातकार होने पर क्या हुआ तब नम्रता से विनेपूर्वक उत्तर दिया आत्मा अकरता हुआ करत्रित्व छूट गया आत्मा ग्याता हुआ आहा हाहा, आत्मा कहां पुरुष है? कहां स्त्री है? कहां बालक है? कहां व्रिद्ध है? पूज गुरुदेव के व्याख्यान श्रवन और दर्शन का लाब लेने बहिंश्री चम्पाबेन जिस गाउं में पूज गुरुदेव चातुर मास करते वहां जाती पूज गुरुदेव ने पूज शांता बेन को कहा कि यह चमपा बेन वास्तविक पात्र है, गंभीर, विचारक, गहन वैरागी है तुम्हें लाब हो ऐसा है इस प्रेरणा के बाद दोनों बहिनों का चातुर मास में साथ रहने का योग शुरू हुआ और वे दोनों बहिन्चरी बेन के उपनाम से प्रसद्ध हुए विक्रम समवद 1991 के चैतर शुकल तेरस के महावीर जयनती के मंगल दिन सोनगढ के स्टार ओफ इंडिया मकान में पूज्य गुरुदेव ने स्थानकवासी संप्रदाय त्यागगर सत्य सनातन दिगंबर जैन धर्म अंगी कार किया सत के लिए क्रांति की सोनगढ के एकांत शांत स्थान में स्थाई निवास किया अनुक्रम से सोनगढ भारत का एक अध्वितिय अनुपम अध्यात्मतीर्थ बना मुमुक्षुओं का प्रवाह दिन प्रत दिन वेग पूर्वक बढ़ता गया और पूज बहिंशी बेन ने आत्मसाधना के लिए पूज गुरुदेव के कल्यानकारी प्रवचनों का लाभ लेने के लिए विक्रम समवत 1991 में सोनगढ को स्थाई निवास्थान बनाया विक्रम समवत 1993 वैशाख कृष्ण आठन के दिन बहिंशी चमपाबेन को आत्मा के शुद्धो पयोग रूप निर्विकल्प अनुभव में से बाहर आने पर दिव्य जातिस मनन ग्यान हुआ तद पश्चात ध्यान करते हुए एकाग्र हो जाने पर स्वयम भारत वर्ष में है या विदेह क्षेत्र में है यह भी विस्मृत हो जाता था और उन्हें पूज गुरुदेव श्री के नव भव संबंधी असंख्यात अर्बों वर्षों का ज्यान प्रगट हुआ प्रतक्ष यहनु ग्यान चे बेनने प्रतक्ष यहना भरस असंख भरस असंख भरस आई चे केम के सुधर मस्वर्ग मार गया था आहा है मैंने काली वाद जिम याद आवे मसंख बजनी वाद याद आवी चे लाव्या ओमद्वनिनानाथ गुरु अर भावी ना भगवान आव्या आव्या स्मरन भगवती माताने आव्या आव्या स्मरल भगवति माताने लाव्या ओमद्वनी नानात गुरुवर भावी ना भगवान। पूज गुरुदेव ने बहिंश्री को भगवति नाम से सम्मानित किया। इन ने संग सहित प्रथम श्री शत्रुंजय तीर्थ की यात्रा की। समवत 1996 में नेमिनात भगवान के निर्वान तीर्थ श्री गिरनार जी की पावन यात्रा की। इस यात्रा में प्रभु के दर्शन करते हुए बहिंश्री बेन को लगा कि सोनगण में साक्षात जिनेंद्र भगवान का विरह है। नित्य दर्शन का लाब नहीं है। तब उनकी ऐसी उच्च भावना देखकर नानालाल भाई जसानी ने पूज गुरुदेव के समक्ष सोनगण में नूतन जिन मंदिर बनाने की भावना व्यक्त की। तब पश्चात सोनगण में सीमंधर भगवान पधारने पर बहिंचरी बेन की भावना पूल्ण हुई। प्राग नारे आज पधार्या जिनवर मारे मंदिरे आश्चर्यकारी मुद्रा प्रभुनी शोगती रे हाँ शोगती रे जान गुरुने आश्चर्य उपजावती सरण कुरीमा सरण मैं वधामनारे वधामनारे सिमंधर भगवंत आज पधारा मंदिरे समवत दो हजार पाच में पूज बहिंश्री बेन ने श्री सम्मेद शिखर जी की मंगल यात्रा की यह यात्रा धाम निहार कर वे भाव विभोर हो ठी और कहा अहो यह तो तीर्थंकरों का देश मुनियों का देश अनंत तीर्थंकर यहां से मोक्ष पधारे वेराग की उग्र भावना भाते भाते उन्होंने कहा की बेन हम आर्यका बना कर इस वन जंगल में साधना करने चले जाएं तब जोरदार वेराग रस से सरावोर उन्होंने यह भावना भाई की एका की वी चरतो वडि समाशानमा वली परवतमा वागसिया सैयोग जो अडुलयासन नेमन मान एक्षोबता परम मित्रनो जाने पायमा योग जो परम मित्रनो जाने पायमा योग जो पूर्वय वसर जेवो क्यारे आवसे पूज्य गुरुदेव श्री और बहिन श्री बेन के चरण कमल में रहने का लाब प्राप्त करने तथा आत्मा की साधना करने के लिए अनेक बहिनों ने ब्रह्मचर्य व्रत लिया और तत्पस्चात संबत 2008 के माघ शुकल पांचम के दिन पूर्ज बहिन श्री बेन तथा अन्य बहिनों ने गोगी देवी ब्रह्मचर्य आश्रम में स्थाई निवास किया उस समय पूर्ज गुरुदेव श्री ने बहिन श्री बेन को मंगल आशीरवाद दिया कि बोधी समाधि को प्राप्त हो आश्रम का निर्मान मंदिर से इतना नस्दीक हुआ था कि वहिन श्री बारंबार गाती हरतां परतां प्रगट प्रभुम देखूं रे पूज गुरुदेव ने संग सहित संबद 2013-2015 2020 और 2023 में शाश्वत तीर्थ धाम सम्मेद शिखरजी चमपापुरी पावापुरी आदि तीर्थ क्षेत्रों की और दक्षन भारत में जैन तीर्थ श्रमन बेला गोला पोनूर आदि की भी यात्रा की आजे देख्या शाश्वत तीर्थ राजनेरे अनंत चोवी से नासित धाम चे रे यहीम हीमा तानों नहीं पार आद देख्या शाश्वत तीर्थ राजनेरे अहो यात्रा गुरुजी सात मारे पूज गुरु देव श्री के प्रवचनों द्वारा धर्म प्रभावना के योग में विश्व में अनेक स्थानों पर जिन मंदिरों के प्रतिष्ठाएं हुई तेर्थ धाम स्वननपुरी में भी स्वाध्याय मंदर, सी मंधर जिन मंदर, समवसरण, प्रवचन मंडप, मान स्तंभ जी, परमागम मंदर, नंदीश्वर जिनालय आदी अनेक मंदिरों के स्थापना हुई इस प्रकार इस युग में एक समर्थ धर्म प्रभावक आचार्य जैसे सद्गुरु देव ने अनेक उन्नतिकार अद्भुद अनुपम कार्य किये सुवर्ण पूरिये पहुच्या गुरु जी, म्याननी करता करता ना सिमन्धर देवनी थापन खईने, बन्यु सोन गढध यात्रान उथा धर्म प्रभावना एवी तो करी, चारो दिशाए जयना सेवक हैयूं हरशे उछडे, सामड़ी गुरु मुखे आतम निवा पूज गुरु देव श्री की मंगल उपस्थती में पूज बहिन श्री का हीरों से सम्मान हुआ पूज गुरु देव श्री कहते, बहिन तो चैतन्य हीरा है, इनका जितना सम्मान करो उतना कम है बहिन को तो बाह्य प्रसिद्धी की कुछ पड़ी ही नहीं है वे तो अपने आनंद में रहती हैं मैं कहता हूँ इसलिए खड़ी रहती हैं ऐसा ऐसा तो बहुत कहते बहिन श्री कहती हीरों से सम्मान करने का क्या काम है ऐसी प्रवृत्य में जुड़ना मुझे नहीं रुचता है हम तो एकांत में बसने वाले हैं हम तो आत्मा की साधना करने आए हैं विक्रम संवत 2033 में बहिन श्री के वचनामृत पुस्तक का प्रकाशन हुआ यह पुस्तक देख कर गुरुदेव श्री ने रामजी भाई से कहा मैंने आज तक कोई पुस्तक प्रकाशित करने को नहीं कहा है परन्तु यह पुस्तक एक लाख छपाओ इसमें बारह अंग का सार भरा है कागर में सागर समाया है पुज्य बहिंश्री ने सातिशे ज्यान के बल से गुरुदेव द्वारा हुई अनेक विद मार्ग प्रभावना में विशिष्ट सहयोग प्रदान कर मुमुक्षु समाज पर महान उपकार किया है और इसी लिए वे वास्तव में अभिनंदन की पात्र है उनके प्रतिभक्ति भाव व्यक्त करने के लिए गाउं गाउं के मुमुक्षु समाज ने अभिनंदन पत्र अरपन करने का आयोजन किया उनके गुणानुवाद के निमित मुंबई, लिम्बनी, वडवान, बाकानेर, सोनगड, सावरकुंडला इत्यादी अनेक गाउं की समाज ने अभिनंदन पत्र अरपन किये विक्रम संबद 2037, मार्ग शीर्ष कृष्ण सातम के संध्याकाल में भक्तों के परम आधार गुर्देव ने भक्तों को निराधार छोड़ कर अंतर ज्यायक की साधना युक्त समाधि के परणाम पूर्वक स्वर्ग में महा प्र्यान किया भक्तों और बहिंश्री के जीवन में यह अत्यन्त करण अत्यन्त वैराग्यमय प्रसंग बना और विरह में बहिंश्री के वृदय में से यह स्थवन स्पुरित हुआ चांडलियासंगेशो देजे गुरु देवने वसी रहाचे स्वर्गपुरीने धाम जो स्वर्णपुरीना धामो आसुना थया भरतक्षेत्र ने छोड़ी चाला नात जो तुझ विरहे रदयोभवतो ना रडी रया तलवलता जम मात विहूना बाल जो चांडलियासंगेशो देजे गुरु देवने आज पूझ गुरु देव देहधारी स्वरूप से अपने बीच नहीं है परंत उनकी अविनाशी उज्वल आत्म जयोती अखंड रूप से अपने को प्रकाशित करती है उनके आध्यात्मिक टेप प्रवचन और साहित्य के स्मरण रूप पुष्प हमेशा अपने पास रहेंगे विक्रम समवत 2041 के शुब दिन स्वन्ण पुरी में नंदीश्वर जिनाले में अकृत्रिम जिनालेयों का निर्मान हुआ तथा उनमें श्री आदिनात भगवान, श्री महापद्म भगवान तथा श्री भावी भगवान इत्यादि पधारे इस प्रसंग में प्रतिष्ठत जिन प्रतिमाएं पूर्ज बहिंश्री के घर में विराजमान की गई इन वीत रागी जिन बिम्बों के दर्बार से उनके घर की रौनक कोई निराली हो गई बहिंश्री के जीवन का यह सुवनन प्रसंग था भगवान के निकट बहिंचरी बारंबार आकर बैठ जाती और प्रभु भक्ति में तल्लीन हो जाती उनके भक्ती भरे उर्दय में से प्रभु भक्ति की बहुत स्तुतियां रची गई जिनके भक्ति रस में मुमुक्षू सराबूर हो जाते थे इन जयनादों से गूंजदा आनंद में वातावरण भक्तों के रदय में उतकिर्ण हो गया था और परम पूज गुरुदेव श्री के परम प्रताप से नंदीश्वर जनालय में बहिंश्री की उपस्थती में पालगुन शुक्ल सप्तमी को प्रतिष्ठा महोत्सव मनाया गया कहान एक्स्प्रेस पूज बहिंश्री की इकतर्मी मंगल जन्म जयन्ती के प्रसंग में एक विशिष्ट स्पेशल ट्रेन निकाली गई थी जो पूज बहिंश्री तथा सर्व मुमुक्षु गण सहित सोन गण से पूज बहिंश्री के जन्म स्थल बढ़वान ले जाई गई जिसमें बोटाद, लिम्बणी इत्यादी स्टेशनों पर मुमुक्षु भक्त गण द्वारा उनका बहुत ही भव्य स्वागत किया गया था पूज गुरु देव श्री की भक्ति के अच्यत्तम हर्शोलास में उनका जन्म शताब्दी महुत्सव तथा कहान गुरु जीवन दर्शन का उद्गाटन हुआ अबस्टम की भора नहां की विल्ची जीव क्यूआ पूज्य वहिंश्री का अम्रित महोत्सव हजारों मुमुक्षु भक्तों द्वारा अत्यंत आनंद उल्ला से मनाय गया था और प्पार अत्नी का अत्य हैं ग्रण्ज यार्णन ह् अत्य गافनेश्ज ऑफन्द औरों म्होत्विण कुछ यहां जाओक्ष अत्यू कि लोगधा आदनारी तर्ग रीचा तेज़ पूनकर अने खुद है झाले तर्ग तर्ग प्राइट, सुद खुद में टन देख एनों गिनान करके आधूरी परियाये चे, आप पूरी परियाये चे, आप विभाव परियाये चे, इसाधना ने परियायो जे चे, एने गिनान लक्षमा ले चे, गिनान पन द्रायो ने, द्रायो पर द्रश्टी करे चे, गिनान बदाने जाने चे. झाल झाल कर दो कर दो पूज गुरुदेवश्री के परंप्रताप से तीर्थधाम सुवननपुरी में पूज बहिंश्री की सम्यक जयन्ती चैत्रकृष्ण दशम पूज गुरुदेवश्री की जन्म जयन्ती वैशाख शुकल दूज और पूज बहिंश्री की जन्म जयन्ती भादो कृष्ण दूज आधिप्रसंग आनंद से मनाये जाते हैं। गुरुदेव ने 45-45 वर्षों तक शुरुत की धारा बहाई है। वह उपकार भक्तों के हुदय में विराजमान है। विक्रम समवद 2047 जेष्ट कृष्ण तीज के दिन भगवती माता ने अंतर ज्यायक की साधना युक्त समाधि पनणाम से स्वर्ग में महाप्रयान किया। क्रोर काल ने भगवती माता को छीन लिया। भक्तों के जीवन आधार है माता गुरुदेव तो चले गए और आपकी विदाई से हम तो अत्यंत अनात हो गए। सिमन्धर नंदन वंदन तुझने खव्यातम हाधार। पुर्वाराधन दोर सांधिने प्रगटी इग्नायक धारा। दर्शन द्यो माता मोरी परी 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 पाय पढ़ू दोरी। विदाई वसमी माता कारी याये चैन न पढ़तूं। सरल वदन ना दर्शन काजे मनडू कूब तलसतूं। दर्शन द्यो माता मोरी परी परी पाय पढ़ू दोरी। सुना सुवरण पूरी नाधामो मन मंदिर मुझ सूना। दशे दिशाओ सूनी सूनी माता तूझ विरहमा। दर्शन द्यो माता मोरी परी परी पाय पढ़ू दोरी। दोरी पाय कि दम venue के क्यूई बातां दो धर्शन दो आतां दो दोरी। कर दो